हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल साधनन डिजाइन इडिट में आज मैं आप लोगों को कुछ इस टाइप का सीवी इडिटिंग फोटो करके दिखाने बाला हूँ तियार वीडियो को बिलकुल भी स्किप ना करें कि वीडियो क्योंकि बहुत मज़िदार होने वाला है वीडियो में मैं सुरू से बताऊंगा कि सीवी इडिटिंग कैसे किया जाता है तो देखो मैं इसको इडिट किया हूँ कितने अच्छे तरीकिस, कितना मेरा फोटो अमेजिंग लग रहा है चलो इसको share कर लेते हैं Lightroom application में और उसमें इसको retouching करके और सुरू से editing कैसे किया जाता है वो आप लोगों को बताता हूँ चलो बीना देरीकि ये वीडियो को start कर लेते हैं friends तो finally अपने photo come share कर लेते हैं Lightroom application में और थोड़ी देर loading लेने के बाद मेरा photo add हो चुका है अब photo पे click करके उसको open कर लेते हैं friends उसके बाद से जाएंगे light वाले option पे जो उसका contrast होता है उसे minus करेंगे highlight को भी minus करेंगे, shadow होता है plus करेंगे और जो white से उसको plus करेंगे, और जो black से उसे minus कर देंगे आप कुछ इतना करने के बाद आजाते हैं, कलर वाले option पे mix पे आजाएंगे और orange वाले color पे आके उसका saturation होता है minus करेंगे जो luminous होता उसको प्लस करेंगे जिससे मेरा face गुरा हो जाए yellow वाले color पर आ जाते हैं उसका saturation को minus करेंगे اور green पर आ कि उसका saturation को plus कर देंगे इतना करने के बात, done कर देथे हैं आज आते हैं effect वाले option पर अजो texture होता है उसे fuel करेंगे और जो उसका business है उसको हम माइनस करेंगे कुछ इस टाइप से आप लोग भी माइनस कर लिजिएगा और उसके बाद से share वाले option पे click करके इस photo को हम save कर लेते हैं अपने gallery में तो finally friends मेरा photo save हो चुका है चलो चलते हैं fix art application को open कर लेते हैं friends अब उसी में हम इसका background को add करेंगे और इसके photo को भी add करेंगे चलो plus वाले icon पे edit photo पे click करके इसका जो background होता है उस background को add कर लेते हैं फटाक से तो finally friends मेरा background एड़ हो चुका है effect वाले option पे click करेंगे चलो simply से click कर लेते हैं और जो blur वाला option है उसे पहले नंबर वाले blur को click करके और उसका blur थोड़ा सा बढ़ा देंगे और उपर eraser वाला option दिख रहा हुगा उस पे click करके और उसको हम नीचे वाले part को erase कर लेते हैं erase करने बाद उपर sign वाले option पे click करके इस photo को हम sign कर लेते हैं अब फिर से जाएंगे add वाले option पे और जो अपना photo होता है उसको मैं पहले से background को remove करके रखा हूँ अपने photo का अगर आप लोग को background remove करना नहीं आता तो जाओ description box में मैं पहले से एक वीडियो बना के रखा हूँ description box में उसका link है जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं full HD में अपना background remove कर सकते हैं और इसको अच्छे तरीके से adjust करने के बाद sign वाले option पे click करके इस photo का हम sign कर देते हैं और फिर से जाएंगे add वाले option पे और एक test png है उस png को add कर लेते हैं चलो फटा फट उस png को friends add कर लेते हैं उस png को add करने के बाद कुछी अपने कंदे के बगल में कुछी टाइप से अच्छे तरीके से adjust करने के बाद sign वाले option पे click करके और इसको हम sign कर देते हैं फिर से जाएंगे add वाले option पे और एक और png है जो की नीचे लगाएंगे उस png को add कर लेते हैं उसको add करने के बाद कुछी इस टाइप से zoom करेंगे और नीचे की तरब लगा देंगे लगाने के बाद उपर sign वाले option पे click करके इस photo को हम sign कर लेते हैं तो finally मेरा fix art में इतना हो चुका है चलो इसे draw वाले option पे click करके और layer पे click करेंगे layer पे click करने के बाद इसको merge कर लेंगे और three dot पे click करके इस photo save कर देते हैं अपने gallery में तो finally friends मेरा photo save हो चुका है gallery में देखे कुछ इस type से हुआ है इसको हम share कर लेते हैं आटो sketchbook application में जिसमें मैं आप logo को hair कैसे बनाया जाता है photo का मैं ए बताऊंगा और उसका face कैसे smooth होता है इस video मैं मैं ए भी बताऊंगा तो यार video को बिल्कुल भी skip न करने तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा चलो चलते हैं फटा फट अपने brush पे और उस brush को खोज लेते हैं इसी brush से हम अपने hair को बनाएंगे और उसके size को अपने इसाब से रखिएगा उसके बाद से आप इसका screenshot लेके रख सकते हैं ताकि आपको editing करने में आसानी हो और कुछ इस type से zoom करने एक बाद अपने hair पे देखिए ऐसे चलाना है आप लोग को मैं हर वीडियो में यार ये सब बताता हूँ तो मैं इस वीडियो को थोड़ा सा speed कर देता हूँ तो काफी जादे वीडियो लंबा हो जाएगा फ्रेंट्स और आप मेरे चैनल प्यार पहली बार आयो तो मेरे चैनल को subscribe करो और वीडियो अच्छा लगे ने मेरे भाइत अपने दोस्तों पास जादे जादे share करो तो finally frames मेरा hair देखो कितने अच्छे तरीके से मेरा hair बन चुका है और इसका face smooth किस brush से करते हैं चलो उस brush पे चलते हैं और इसका face smooth करके दिखाते हैं जो इसका follow है वो 4 रहेगा जो इसका state है उसको 29 रखेंगे और आ जाते हैं back देखे उसको zoom करने अपने फोटो को कुछ इस type से आप लोग अपने फोटो पे brush चलाना है जैसे कि अच्छे तरीके से चलाना है कि आप लोग का भी face smooth हो देखो मैं कितने अच्छे तरीके से अपने face पे brush चला रहा हूँ धीरे धीरे आप लोग भी कुछ इस type से अपने फोटो को full zoom करने एक बाद brush चला आईएगा तो आप लोग का भी कुछ इस type से face smooth होगा यार अभी तक मुझे आप लोग Instagram पे follow नहीं कियें तो जाओ फ्रेंट से description box में मेरे Instagram का link दिया है जाके आप simplest वहाँ से मुझे follow कर सकते हैं मैं editing से related हमेशा हूँ आप निव पोस्ट करता रहता हूँ और बताता रहता हूँ कि निव वीडियो कब upload होगा तो जाओ फटाक से मुझे Instagram पे follow करो friends मैं वीडियो को थोड़ा सा speed कर लेता हूँ नहीं तो वीडियो यार काफी जादे लंबा हो जाएगा आप लोग धीरे धीरे अच्छे तरीके से अपने face को smooth करेएगा अगर आप लोग भी चाहते हैं कि कुछ इस टाइप से photo editing करना तो जाओ friends description box में इस background का और png का link दिया है जाक आप simplest वहाँ से download कर सकते हैं और कुछ easter का photo आप लोग भी बना सकते हैं अब मैं कपड़े का color कैसे change करता हूँ नेस्ट वीडियो में आप मैं बताऊंगा नहीं तो वीडियो काफी जादे लंबा हो जाएगा तो finally friends मेरा face देखो कितने अच्छे तरीके से smooth हो चुका है और उपर जाएंगे three dots पे click करेंगे जो उपर three dots दिया है उस पे click करके ice photo का हम save कर लेते हैं simply से अपने gallery में तो finally friends मेरा photo save हो चुका है gallery में इसको share कर लेते हैं Snapseed application में और अपने face को मैं गोरा कैसे करता हूँ इस वीडियो में मैं यह भी बताने वाला हूँ तो tools पे click करेंगे और selective tool पे click करके अपने photo को कुछ इस type से zoom कर लिजेगा अजूम करने वाद अपने photo पे रख के उसके बाद से brightness को थोड़ा सा बढ़ाएंगे और saturation को minus करेंगे तो देखो कितने अच्छे तरीके से मेरा face गोरा हो रहा है फिर से यहाँ पे saturation रखेंगे और उसके बाद से brightness को बढ़ाएंगे और जो उसका saturation होता है उसको minus करेंगी आफ फिर से selective tool पे अपने हाथ पे रखेंगे कुछ इस type से और brightness होता है उसको बढ़ाएंगे और जो उसका saturation होता है उसको minus करेंगे तो देखिए कितने अच्छे तरीके से मेरा फेस है जो उकी गोरा हो चुका है और उसको बाद से यहाँ पे भी brightness बढ़ाएंगे saturation को minus करेंगे और sign वाले option पे click करके और इसको sign कर देते हैं फिर से जाएंगे tools वाले option पे click करेंगे और जो tune image लिखा उसको पे click करके और जो उसका situation होता है थोड़ा सा plus करेंगे देखो जैसे मैं कर रहा हूँ और उसके बाद से आजाते हैं अबिनेंस को भी थोड़ा सा plus करेंगे highlight को थोड़ा सा minus और जो shadow हता उसको भी थोड़ा सा minus करके sign कर लेंगे जो उपर एक तीर का option दिख रहा उस तीर पे click करेंगे click करने बाद view edit पे click करेंगे और उसके बाद से इस पे tune image पे click करके अब brush पे click करेंगे अब फिर इसे अपने पूरे body पपलाई कर लेते हैं इसको zero कर लेंगे zero करने बाद कुछ इस टाइप से अपने face को zoom करके अपने face पर से इस brush को चला के अपने face पर से हटा लेते हैं जो कि से duration आया है और अपने हाथ पर से भी हटा लेंगे हटाने बाद sign वाले option पे click करके अइसको हम sign कर लेते हैं friends तो finally friends मेरा photo editing हो चुका देखे कितना amazing लग रहा है चलो friends इसको done वाले option पे click करके अपने photo को save कर लेते हैं अपने गलरी में चलो friends मिलते हैं next video में आया है